नवस्कार दोस्तों एक बहुत बड़ी गलती हो गई लोग ओवर कंफिनेंस को बोल सकते हैं जाने चाहे जाने अंजाने में कि भई छट धलाई कर रहे हैं छट धलाई जैसे किये तो इस्टेजिंग जो है कंक्रीट का हो चाहे मैं पावर का है लोड नहीं ले पाया वो क्या ह हुआ यह थे निचे और इसके वजह से क्या हुआ कि पूरा द्रीके से चुख अब इसके पिछे क्या है क्या वजवार है और इसका समाधान और आपको क्या चीज का ध्यान देना है धलाई के समय जिससे क्या है कि आपके साथ ऐसा ना घटे अगर ऐसा होता है तो भाई आपका सारा पैसा बरबाद जिस घर में आप रहेंगे ऊपर देखेंगे तो भाई छत और बीम पूरा इससे जुका हुआ क पूर करते हैं चलते हैं इसके पीछा ऽरीजन देखते हैं यहां पर मैंने आपको सेंपल बना कर दिया यह आपका वीचोंफ हो गया यह हो घटना सब्सक्राइन हो डिख्या है और देख्या से आप छुने पीछी क्या है जके system क्या है नोर्मल नहीं क्या है कि जब हम लोग स्टेजिंग करते हैं तो उस समय लोग गलती क्या करते हैं उसको अगर वो नीचे फ्लोर तक नहीं पहुंचता तो उसमें क्या करता है वो लोग कुछ इस तरीके से दुसरा बल्ली को जॉइंट कर देता है अब बताए जैसे इसके इस बल्ली पर लोड परेगा इसका सेंटर क्या करता है कि लोग क्या करता है कि इस जो फ्लोर लेवल मेरा जहां पर तो इस जगह पर क्या करता है बालू कि बालू चाहिसे बालू जो सेंटर भी बोलते हैं उसके उपर डायर्ट जो इस्टेजिंग कर देता और याने तो उसके उपर क्या करेगा एक ब्रीक रख देग एक ब्रिक रख देगा उसके उपर स्टेजिंग कर देगा तो उसके वज़र से भी और यह पूरा बालो तो कमपेक्शन रहता है नहीं है और जैसे ही लोड आता है यह भी पूरा जो है नीचे धस जाता है तो यह आपका पूरा जो है छत धसने की चांस होता है यहां यह कॉलम है यह कॉलम है हम यहां पर सेंपल आप देखा रहे हैं तो यहां पर हुआ यह है कि जैसे ही कंक्रीट आया पूरा जो है स्टेजिंग स्टेजिंग पहले मेरा कुछ इस तरीके से था पूरा अच्छी तरीके से छत का लेकिन जैसे ही मेरा कंक्रीट इस पर पोरिंग किये और यह एस्टेजींग मेरा ऐसे करके जुक गया है ठीक है अब इसका समाधान क्या है यह जुक गया कि यही सब रिजन पर रिजन बादर हैं जितने सारे रिजन मैंने बताया कभी भी इस तरह का जोईट नहीं देना कभी पर एटा पे बालो के उपर स्टेजिंग नहीं करना है ठीक आप और स्टेजिंग जब भी करें जहाए आप जो है नया बास आपटेक्ट लों कि प्राना सरप पूराना मास चाहे बली इस्तेमाल करेंगा बंबू या बल्ली तो उससे क्या होता है कि जैसे एक और चीज होता तो यह पूरा ऐसे प्रज़ाता है तो यह पूरा ऐसे प्रज़ाता है तो आपको ही देना कभी भी पुराना बांस चाहिए बल्ली कहीं इस्तेमाल करें कभी भी जो है इटा के उपर ब्रिक और यहां तक अगर सट्रींग जहें स्टेजिंग जहें के लिए मिटल कम पड़ जाता है तो वो लोग क्या करता है पूरा उपर तक जो है चार पांच लेयर बना और जोइंट नहीं देना है बालू को पर नहीं रखना है बिरिक के ऊपर नहीं रखना है यह सारा चीज़ आपको ध्यान देना और देखिए अब कहां होती है तकलिफ तब होती है किसी को भी जब इतना मेहनत के कमाई से घर बनाना शुरू करते हैं लेकिन जब कंकिट पोडिंग करते हैं अब ये सारा चीज़ को अगर अपने ध्यान नहीं दिया है तो भाई पूरा यह जो मेरा लेभल था इस लेभल से लगबग और यहां जो प्रोब सकते हैं कंकिट के इतना लोड अब उसको तो उठा नहीं सकते हैं तो जैसे तैसे जो है कॉंट्रेक्टर लोग इसको उठा करके कम सकम जो है छे इंची तक लाया लेकिन वाई यह पूरा जो है बीम पूरा जोका आवा चेंची देखेगा और यह तो ठीक यह तो चल महलब क तो कुछ इस तरह किस देखेगा अब आप इसको तो कुछ भर सकते नहीं है जा जितना भरेंगे कंकिट भरेंगे तो और आपका लोड आ जाएगा तो यह सारे मिश्टेक आपको जेनरली देखने को मिलेगा तो जिस समय आपका कॉंट्रेक्टर स्टेजिंग का काम कर रहा है उस समय आपको यह ध्यान देना है कही ऐसा नहों कि आप उसको नजर अंदाज कर दे आप उसको देख नहीं पाए और उसके वज़े से यह हालत हो गया है तो स्टेजिंग को लेकर के मैंने बहुत सरची बत अच्छा क्वालिटी का ऐसा नहीं कहीं से पुराना दुनाना लाकर के बना रहे किसी तरह काम चला रहे काम है आपने तो स्टेजिंग लाके दो गया होता है एत्पें स्टेजिंग मेरेत्रेजरव लोग बहुत पुरहना इस्तमाल करते हैं जो यूज हो चो का उसको भी इस्तमाल करते अगर पुरहना इस्तमाल करेंगी 5 matt यहां तक समस्य आएगा आपको तो आपको यही बस ध्यान लेना है कि भाई यह सबसे बहुत बड़ा मिश्टेक है तापको ध्यान में ले करके चलना है कि ऐसा जो है आपके घर के साथ ना हूँ कि तो फूर पूरा बेंड देखेगा और मैंने इसका सोलुसन बताया था इसका सोलुसन कुछ कि पूर्य सोत्सिंग कर सकते हैं कि आप यहां पे फॉल्स लगा सकते हैं कि इस लेवल से निचे आपका कि यहां तक आपॉल्हें सरी कि इसको धख सकते हैं उपर में जो है लाइट में देखर करके फिनिंशिं मार दिए तो हो जाएगा लेकिन तकलीफ तो रहेगा ही रहेगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया ज़रूर इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए कुमेंट कीजिए ने थैंक्स का टैब है उस पे किलिक करके आप हमें सपू दिखेगा ठीक रस्तों धन्यवाद रस्तों